Directly on your clean skin, ये ऐसा कमाल कर सकता है दैट यू विल से कैसे नहीं पता था इतना इनएक्सपेंसिव चीज और इतने गजब के results. Better late than never, आप ट्राई कर लीजिएगा। जब भी आप कोई चीज विश करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है उस विश का सही होना। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन इवन टोन हो जाए तो बिल्कुल अचीवेबल है। अगर आप चाहते हैं आपके चेहरे के डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन, किसी भी तरह का मार्क वो ठीक हो जाए तो अचीवेबल है। अगर आप चाहते हैं आपके चेहरे पर वो ट्यूबलाइट ऑन हो जाए, चेहरे पर एक ऑरा दिखे, एक ग्रेस दिखे, तो ये भी अचीवेबल है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी त्वचा वाइटन हो जाए, सफ़ेद हो जाए, तो भाई प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, पर हाँ बहुत सारा पाउडर लगा के देख सकते हैं कि हो रहा है कि नहीं। That's absolutely your call. आज मैं उन लोगों की विश कंप्लीट करने के लिए आई हूँ जो कि चाहते हैं एक इवन टोन स्किन, एक ब्राइटन स्किन, उनका स्किन टेक्सचर इंप्रोवाइज करना चाहते हैं, अपने स्किन टोन को एब्सोल्युटली इवन करना चाहते हैं। जैसा बताया जा रहा है एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिए एंड I am 100% sure कि आपको गजब के रिजल्ट्स मिलने वाले हैं and you will be really happy. इस चैलेंज को सबके साथ शेयर कीजिएगा because I am pretty sure कि सभी लोग इस चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं and they can have the best of results for themselves. आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my wonderful, beautiful and amazing audience. I really hope आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं और बहुत बहुत खुश हैं। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक 7 स्टेप प्रोसेस घर पर मौजूद सिंपल चीज़ों से, और इस पूरी वीडियो को देखकर आप बोलेंगे प्रेरणा क्या यार एक शॉर्ट में बता देते, ये तो इतना आसान है। देखिए शॉर्ट में तो मैं आपको बता दूंगी, बहुत आसान है मेरे लिए भी प्रिपेयर करना, लेकिन आप ये सोचिए कि वो जो रिच एक्सपीरियंस है मेरे पूरे यू नो एप्लीकेशन को देखने का, समझने का, डूज एंड डोंट्स को फॉलो करने का, और फिर उस सही रिजल्ट को अचीव करने का जो कि लंबे समय तक आपके साथ रहते हैं। कुछ समझ में आया? अगर समझ में आया है तो देखिए, ध्यान से देखिए, समझिए और फिर एग्जिबिट कीजिए। आई एम प्रिटी श्योर सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल होंगी, पर अगर नहीं है तो पहले सारी चीज़ें एकत्रित कर लीजिए और फिर आप इसको स्टार्ट कीजिए। This is one of its kind remedy and you'll be, मतलब आप प्रेम होने वाला आपको फिर से मुझसे। आइए जानते हैं कैसे करना है। तो स्टेप नंबर 1 के लिए आपको अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है, जिसके लिए आपको चाहिए रॉ मिल्क। नहीं है, मम्मी ने सारा उबाल दिया, इट्स ओके, आप वेट कीजिए, may be next time try कर लीजिए, पर हमें स्टेप 1 के लिए रॉ मिल्क ही चाहिए। घर में तो पैस्चराइज्ड मिल्क आता है, तो आपके पास तो विकल्प ही नहीं है ना, तो आप पैस्चराइज्ड मिल्क यूज़ कर लीजिए। पर अगर किसी के पास कच्चा दूध है तो आपकी स्किन पहले दिन से ही यू नो अपना रिपेयर प्रोसेस स्टार्ट कर देती है।
जो लोग एग्जैक्टली ये ऐसे फॉलो नहीं करते हैं, रिजल्ट्स आपको भी मिलेंगे, लेकिन थोड़ा सा डिले हो सकता है, तो धैर्य रखिएगा। डिसहार्टन तो किसी भी स्टेप पर नहीं होना है। डन। तो रॉ मिल्क आपको लेना है और अच्छे से अपनी स्किन को क्लीन करना है। हमने सुबह ही तो मुंह धोया था, फिर भी करना है। अगर आप कोई ऐसे जन है जो कि मेकअप का इस्तेमाल करते हैं, इनफैक्ट काजल का भी इस्तेमाल करते हैं, तो प्लीज मेक श्योर कि आप पहले माइसेलर वाटर से अपनी स्किन को क्लीन करें और उसके पश्चात आप रॉ मिल्क से अच्छे से क्लीन कीजिए। मैंने अपना चेहरा मॉर्निंग में ही वॉश किया था, लेकिन उसके बावजूद रॉ मिल्क से क्लीन करने पर जो कॉटन था वो कंप्लीटली गंदा हो चुका था। मैंने होली बहुत अच्छे से सेलिब्रेट की, आशा करती हूँ आपने भी की हो। उसका रंग जो मेरी गर्दन पर रह गया था वो भी इस, अ, you know raw milk से एब्सोल्युटली क्लीन हो गया और आपका चेहरा बिल्कुल, मतलब जिसे कहते हैं ना एब्सोल्यूट क्लीन, वो हो जाता है। और रॉ मिल्क के अंदर जो न्यूट्रिशन होता है वो भी आपकी स्किन को मिलता है। तो इट्स अ विन विन। अगर आपके पास रॉ मिल्क नहीं है तो इसीलिए मैं इंसिस्ट करूंगी कि वेट कीजिए, अगली बार का मिल्क आने दीजिए, थोड़ा सा बचा लीजिए, फिर कीजिएगा। इसके बाद आपको करना है स्टेप नंबर टू, जिसके लिए आपको चाहिए AloeVera प्लांट। हमारे पास नहीं है, आस पड़ोस में किसी ना किसी के पास डेफिनेटली होगा। गार्डनर भैया को बोलिएगा एक पौधा दे दीजिए, वो हेल्दी वाला, जिसको आप थोड़ा थोड़ा करके यूज करते रहेंगे एंड वो फिर से ग्रो होता रहेगा। AloeVera प्लांट आपके घर में डेफिनेटली होना चाहिए। इट्स अ ग्रेट औषधि। हल्का सा कट लग गया, हल्का सा जल गया, AloeVera जेल अपने आप में सक्षम है कि वहां कोई मार्क नहीं होने देगा, किसी तरह की डार्कनेस नहीं आने देगा, स्किन का टेक्सचर वहां पर खराब नहीं होने देगा। तो ये ऐसी औषधि तो आपको घर में रखनी ही चाहिए, नहीं है कोई बात नहीं, तो लास्ट रिसॉर्ट आप मार्केट बेस्ड AloeVera जेल भी यूज कर सकते हैं। डन। लेकिन अगर प्लांट बेस्ड लोगे ना, आई अश्योर यू कंप्लीटली कि पहले एप्लीकेशन से रिजल्ट्स, मतलब यू नो वो काम होना स्टार्ट हो जाएगा। खुद के एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। इसके बाद जो एलो लीफ होती है, इसमें से एक येलो कलर का फ्लूइड निकलता है जिसको आपको कंप्लीटली बहने देना है। आप लीफ को अपसाइड डाउन रख देंगे जहां से भी आपने कट किया है और उस येलो पोर्शन को कंप्लीटली बाहर आने देंगे। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के बाद आप इसको अच्छे से वॉश करेंगे, इसके साइड्स को पील करेंगे और बीच से कट करके दो एलो प्लांट आपके पास आ चुके हैं। काफी लंबी लीफ होती है तो छोटा सा ही पार्ट लीजिएगा, पूरी लीफ की हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी। रॉ मिल्क को अपने चेहरे से आपको वॉश ऑफ नहीं करना है, इसी के ऊपर आपको करना है आपका स्टेप नंबर टू, जिसके लिए आपको यही एलो लीफ लेनी है जो आपने दो पीस में कट की थी, और अच्छे से अपने चेहरे पर मसाज करना है। नाउ ये जो स्टेप है पर्टिकुलरली मैंने 15 मिनट्स के लिए किया है। आप करेंगे ना, आपको दो मिनट में आपके हाथ दुख जाएंगे। 15 मिनट के लिए अगर आप इसको अपने चेहरे पर करते हैं, it is not less than a facial. जी हाँ, ये इतना कारगर है। अगर आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है, मैं अगर आपको पॉइंट कर करके बताऊं कि कौन सी परेशानी को ये फिक्स कर सकता है तो यूल बी अमेज्ड कि ये भी, ये भी, ये भी, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इसीलिए ट्राई करके देखिएगा और हमें बताइएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। व्हेन आई से कि ये चैलेंज है, मैं इसके लिए शत प्रतिशत कॉन्फिडेंट हूं कि ये कमाल कर देगी आपके लिए। बस विश्वास कीजिएगा और अच्छे से मसाज कीजिएगा। अगर आपके फोरहेड पर टाइनी बम्प्स हैं, कंप्लीटली फिक्स हो जाएंगे। अगर आपको डार्क सर्कल्स हैं या फाइन लाइंस की परेशानी आपकी आंखों के पास आ रही है, आप अच्छे से इसी को ही मसाज कर सकते हैं। अगर आपको नाक पर बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स रहते हैं, अच्छे से मसाज कीजिए, आपके पोर्स टाइटन होंगे और आपके जो ब्लैक हेड्स हैं वो धीरे-धीरे सबसाइड होने लगेंगे। अगर आपको बहुत सिवियर, अ, एक्ने एंड पिंपल्स की परेशानी है, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स की परेशानी है, तो आप वहां पर फोकस करते हुए मसाज कीजिए, ये उसको एड्रेस करेगा। अगर आपके माउथ के अराउंड डार्कनिंग रहती है, आप उस पर अप्लाई कीजिए, आप लिप्स के ऊपर अप्लाई कीजिए। अगर आपके चिन एरिया में बहुत ज़्यादा एक्नेस होते हैं तो ये हार्मोनल होते हैं, तो हार्मोन्स को तो आपको एड्रेस करना ही पड़ेगा, लेकिन आप एक्टिव एक्ने के ऊपर भी इसको लगा सकते हैं। मुझे अभी फिलहाल बहुत ही ज़्यादा सिवियर एक्ने है इस एरिया में, तो आप डायरेक्टली इसके ऊपर भी कर सकते हैं। आई नो डर्मेटोलॉजिस्ट कहते हैं you should not touch it, let it be, वो अपने आप ठीक होगा and all of that, but AloeVera gel, clean hands, clean aloe gel directly on your clean skin, ये ऐसा कमाल कर सकता है दैट यू विल से कैसे नहीं पता था इतना इनएक्सपेंसिव चीज और इतने गजब के results. Better late than never, आप ट्राई कर लीजिएगा। अगर टेक नेक की परेशानी आपको है, आप पूरी गर्दन पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। पिगमेंटेशन शरीर के किसी और भाग में है, आप वहां ट्राई कीजिए। कहने का मतलब है just devote your time and energy उस एरिया में जहां पर आपको ज्यादा परेशानी है। अच्छे से उस एरिया पर फोकस करते हुए पूरे चेहरे पर आपको इसे अप्लाई करना है जितना हो सके। कोशिश कीजिए कि अपने आप ही स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए। And that's when we go to the next step, which is step number 3, जिसके लिए आपको चाहिए बहुत ही थोड़ी सी ड्रॉप्स ऑफ कैस्टर ऑयल। जी हाँ, अरंडी का तेल। अगर आपने ये वीडियो चेकआउट नहीं किया है, प्लीज जाइए एंड चेकआउट कि क्या कमाल ये लोगों के लिए कर रहा है, लोग कितना प्रसन्न चित्त हैं इस चीज को यूज करके कि भाई पता ही नहीं था कि अरंडी के तेल से इतने गजब के स्किन बेनिफिट्स मिलते हैं। Just give it a try. बस यही ऑयल आपको लेना है और थोड़ा-थोड़ा अपनी स्किन पर अच्छे से पूरी तरह से डिपॉजिट कर देना है। बहुत सारा नहीं लगाना बिकॉज हमारे पास इतना यू नो, uh, टाइम नहीं है मसाज करने का। जस्ट थोड़ा सा कि पूरी स्किन को आप दे सकें, वो यूथफुलनेस प्रोवाइड कर सकें। और इसके बाद आता है नेक्स्ट स्टेप, जिसके लिए आपको दोबारा से एलो जेल लेना है, दूसरा वाला पीस ले लीजिए और अच्छे से मसाज कीजिए। देखिए आई एम नॉट, मैंने 15 मिनट्स के लिए किया and I am really happy. आप जितने समय के लिए इनिशियली कंफर्टेबल हैं उतना कीजिए, फिर आप आई एम श्योर धीरे धीरे अपने आप को बढ़ा ही लेंगे and it will bear wonderful results for you. Salon treat, जो आपके विजिट्स हैं वो थोड़े से कम होने लगेंगे and you will be really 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 happy. I am telling you, बस थोड़ा सा विश्वास इनिशियली एंड यू विल डू कमाल। तो अच्छे से अब मसाज करने के पश्चात, मतलब मैंने तो बहुत आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखाया होगा, मैंने बहुत इत्मीनान से आराम से अपने चेहरे के लिए प्रॉपरली किया और उसके बाद आप हाथों का इस्तेमाल करके तब तक मसाज कर सकते हैं जब तक ये स्किन पर अच्छे से चला ना जाए। तो what have you done for your skin? पहले अच्छे से आपने इसको मॉइस्चराइज किया, पहले क्लीन किया, फिर मॉइस्चराइज किया, फिर ऑयल अप्लाई किया जो कि आपकी स्किन के रिजेंबल करता है, तो स्किन आसानी से इसको एब्जॉर्ब कर लेती है, और फिर से एलो मसाज की है। नॉर्मली मसाजिंग के बाद स्किन थोड़ी सी यू नो सॉफ्टन हो जाती है, थोड़ी सी रेडिश हो जाती है, पर इस पूरे प्रोसेस के बाद आपकी स्किन बिल्कुल टाइटन हो जाएगी, एकदम यू नो हेल्दी एग्जिबिट होगी और आपको पता चलेगा कि ये मैजिक कर रहा है। आप कॉन्फिडेंस गेन करेंगे इसको दोबारा से करने के लिए। इसके बाद आप कुछ समय के लिए इसको अपने चेहरे पर रहने दीजिए, भाई इतनी हमने मेहनत की है। 10 टू 15 मिनट्स का गैप लीजिए और उसके बाद आप ल्यूक वार्म वाटर से अपने चेहरे को वाइप क्लीन कीजिए। देखिए रिंस करने से ऑयल का एप्लीकेशन हुआ तो वो तो जाएगा नहीं, तो आपको सिर्फ ल्यूक वार्म वाटर से रिंस करना है और अपने चेहरे को अच्छे से वाइप क्लीन करना है। ऑल द एडिशनल जो ऊपर पड़ा हुआ एक्सेस ऑयल जो एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, एलो जेल जो एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, उसको आप वाइप क्लीन अच्छे से कर लेंगे। तो अच्छे से वाइप क्लीन करने के बाद आपको पता चलेगा कि आपकी स्किन इज एब्सोल्युटली हैप्पी, और यही तो हमने चाहा था कि इस पूरे प्रोसेस से हमारी स्किन हैप्पी हो जाए और वो जो परेशानियां हैं चेहरे पर वो धीरे-धीरे सबसाइड होने लगे। जब आप अपने चेहरे को वाइप क्लीन करेंगे, एक चीज़ और याद रखिएगा, पूरे प्रोसेस में हमने सिर्फ यहीं पर ही ल्यूक वार्म वाटर, वो भी एक पैड में लिया है और क्लीन किया है, पानी हमने वेस्ट नहीं किया है, राइट। तो इस चीज़ का ख्याल रखिए और अच्छे से चेहरे को वाइप क्लीन करने के पश्चात कुछ समय रुक कर अच्छे से मॉइस्चराइज कीजिए। हालांकि मॉइस्चराइजेशन की आपको महसूस नहीं होगा कि करना है, लेकिन it is very important to lock things up जो कि हमने अपनी स्किन के लिए की है। तो जो भी मॉइस्चराइजर के लिए आप कंफर्टेबल हैं, DIY बनाया है तो वो यूज़ कर सकते हैं, पर क्योंकि DIY मॉइस्चराइजर भी एलो बेस्ड है तो आप यहाँ पर मार्केट बेस्ड भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ जेल बेस्ड, अ, मॉइस्चराइजर यूज़ कर रही हूँ। कुछ मॉइस्चराइजर जिनके लिए मैं कंफर्टेबल हूँ उनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Go and check it out for yourself. अच्छे से मॉइस्चराइज करके 10 टू 15 मिनट्स का गैप फिर से लीजिए और उसके बाद आप अपना सनस्क्रीन लगा लीजिए जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं।
डन। ये सात स्टेप जब आप कर लेंगे तो पहली बार तो आपको टाइम लगेगा, ऑब्वियसली आप सेटल होंगे चीज़ों के लिए, कैसे करना है, कहाँ पे करना है, क्या करना है एंड एवरीथिंग। लेकिन वंस आप इसके फ्लो में आ जाएंगे तो आपकी स्किन इतनी वाइब्रेंट हो जाएगी and I am pretty sure कि आपकी वो ट्यूबलाइट वाली स्किन की पिक्चर आप मेरे साथ अवश्य शेयर करेंगे। आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर मुझे भेज सकते हैं, आप मुझे ईमेल पर भेज सकते हैं। I would love to share your experience हमारे कम्युनिटी पोस्ट पर, तो प्लीज़ अपने बहुत ही खूबसूरत से रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर कीजिएगा, इस चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिएगा और कितने समय में आपको रिजल्ट्स मिले ये भी हमें बताइएगा। I am pretty sure कि ये नेचुरल चीज़ें इतनी ताकत रखती हैं कि आपको किसी सीरम की, किसी भी यू नो एक्सटर्नल एप्लीकेशन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि मैं कह रही हूँ कि आप बाहर की चीज़ें बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिए। आप एक सही संतुलन बैठाइए, एक सही तरीका, एक सही बैलेंस बनाइए नेचुरल रेमेडीज़ का और जो मार्केट बेस्ड चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं उनका, और इस तरह से आप अपने लिए एक बहुत अच्छी सी और हेल्दी स्किन अचीव कर पाएंगे। सो माय वंडरफुल पीपल, हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि आप सभी को मेरी प्रस्तुति पसंद भी आई होगी और समझ भी आई होगी। जैसे ही रिजल्ट्स मिले तो हमारे साथ शेयर करना मत भूलिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही कमाल की चीज़ें लेकर यहाँ आती हूँ जो कि सभी लोगों को बहुत सारे बेनिफिट्स दे रही है। तो मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में। Till then take really good care of yourself और लाइक करना मत भूलिएगा। Lots of love.